नमस्कार, Dainik Savera टीवी देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ अजय शर्मा। बड़ी खबर जम्मू kashmir से सामने आ रही है, जहां Shopian इलाके में एक ड्राइवर पर आतंकवादियों ने हमला कर दिया है। बड़ी खबर हम आपको जम्मू kashmir से बता रहे हैं, जहां Shopian इलाके में एक ड्राइवर पर आतंकवादियों ने हमला कर दिया है, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गया। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई और आनन फानन में उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उसका इलाज चल रहा है। बड़ी खबर हम आपको जम्मू kashmir से बता रहे हैं, जहां आतंकवादियों ने घटना को अंजाम दिया है। बताते चले कि एक ड्राइवर पर आतंकवादियों ने हमला कर दिया, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गया। उसे आनन फानन में अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उसका इलाज चल रहा है। बता दें कि पीड़ित की पहचान दिल्ली निवासी परमजीत सिंह के रूप में हुई है, जिसे हमले के दौरान काफ़ी चोटें आई हैं। उसे तत्काल अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उसका इलाज चल रहा है। इस मामले की जानकारी देते हुए एक अधिकारी ने बताया कि आतंकवादियों ने ड्राइवर पर उस वक्त निशाना बनाया जब वो अपना नियमित काम कर रहा था। अचानक और क्रूर हमले से पीड़ित की हालत काफ़ी गंभीर बनी हुई है, जिसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बड़ी खबर हम आपको जम्मू kashmir से बता रहे हैं, जहां आतंकवादियों ने एक घटना को अंजाम दिया है। इस दौरान एक ड्राइवर अपना काम करके घर जा रहा था, रास्ते में ही आतंकवादियों ने उस पर हमला कर दिया, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गया। तत्काल उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उसका इलाज चल रहा है। इस पूरे घटना से स्थानीय लोगों में हड़कंप मचा हुआ है। वहीं स्थानीय अधिकारी मौके पर पहुंच गए हैं और सेना के जवान भी तलाशी अभियान शुरू कर दिए हैं। हालांकि अभी आतंकवादियों के बारे में कोई पता नहीं चल पाया है। जो अधिकारी हैं लगातार आतंकियों की पहचान की कोशिश कर रहे हैं। तो आप तस्वीरों में देख पा रहे हैं, सेना ने तलाशी अभियान शुरू कर दिया है। आतंकवादियों को अभी कहीं से कोई सुराग नहीं मिला है। आपको बता दें कि जम्मू kashmir में आए दिन कोई न कोई घटनाएं निकलकर सामने आती है। आतंकवादी अपने हरकतों से बाज नहीं आ रहे हैं और आए न कोई न कोई हिंसक घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। ऐसे में सुरक्षा व्यवस्था पे भी कड़े सवाल खड़े होते हैं कि इतनी कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच आतंकवादी कैसे किसी घटना को अंजाम दे देते हैं। इसी कड़ी में जम, जम्मू kashmir के Shopian इलाके में एक आतंकवादी आतंकवादियों ने एक ड्राइवर पर हमला कर दिया, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गया है। उसका इलाज अस्पताल में चल रहा है। ड्राइवर दिल्ली का रहने वाला बताया जा रहा है।